नमस्कार मैं हूँ डाक्टर सुनेल सत्यार्थ और आप देख रहे हैं अपना यूटूब चैनल हेल्थ ग्यान आप सभी ने अपने दिन की सुरुआत गर्म निवू पानी से करने के फायदे के बारे में सुना है चबक्ती तोचा और वजन घटाने से लेकर विसाग पदार्थों को बाहर निकालने तक निवू पानी के कई फायदे यहां हम पांच कारण बताते हैं कि आपको सुबह निवू पानी क्यों पीना चाहिए आए जानते हैं कारण नंबर एक पित और पेट में एसीड के उत्पादन को उत्तेजित करता है गर्म निवू पानी पित और एसीड के उत्पादन को प्रोसाहिद करने में मदद करता है इसके अलावा सुबह प्रयाक्त पानी पीने से सभी अंगों को अपने अच्छे प्रदर्शन करने में मदद मिलती है निवू में मौजूद साइट्रिक एसीड लीवर को उत्तेजित करता है और डी टॉक्सिफिकेशन में मदद करता है डी टॉक्सिफिकेशन यानि कि सरीर के अंदर मौजूद विसात्त पदार्थों को बाहर निकालने का काम करता है दूसरा कार है पाचन गर्म पानी के साथ नीवू पाचन में सहायता करता है अपच से रहात देता है और विसात्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है यह क्रित को पित का उत्तेजित करता है जबकि एक आवस्यक एंजाइन है जो पाचन में सहायक होता है यदि सरी में पाचन सुचारू रूप से होता है तो यहां हर्ड वर्मिंग, कब्ज, पेट खुलना और सुजन की संभावना को कम करता है यहां मल त्यागने को प्रोसाहिद करने के लिए भी जाना जाता है तीसरा कारण है यहां आपकी प्रतिरच्छा प्रडाली को बढ़ाता है यानि कि सर्दियों में रोगों से लरने की छंता को बढ़ाता है निवुस सर्दी के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है क्योंकि वे विटामिन C और सैपुनिंग से भर्पूर होते हैं, जो सरदी और फ्लू को रोकने से मदद करते हैं. वे पोटाइसियम में संभुनिध हैं, जो रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता हैं और मस्तिस्क और तंत्रिकात कार्य को उत्तेजित करता है इससे ज्यादा और क्या निबु में मौजूद एस्टर्मिक एसीड उनके विरोधी भरकाउं गुणों के लिए जाना जाता है और अन्य स्वसनमुद्वों का मुकाबला करने के लिए बहुत अच्छा है निबु सरीर में आयर्ण के और सोसर को भी बढ़ाता है और हमारे सरीर द्वारा उत्तपादिक कप की मात्रा को कम करता है चौथा कारण है शरीर में पी एच अस्थर को संतुलित करता है भले ही निबु में साइट्रिक एसिड होता है लेकिन वे सरीर में अमलता पैदा नहीं होने देता है क्योंकि वे सरीर के अंदर एक बार चया पचय करने के बाद छारी हो जाते है वे हमारे सरीर के लिए सबसे छारी खाद्य पदाफों में से एक है नीबू में साइट्रिक एसिड और एस्कार्विक एसिड होते हैं जो असानी से चया पचय होते हैं और रक्त को छारी करने में मदद करते हैं सरीर का pH अस्तर अमली होने पर सरीर रोगों का सिकार होता है निबू पानी पिने से जोडों में यूजिक एसिड को रोका जा सकता है पाचवा कारण है तोचा के लिए या बहुत ही अच्छा है निबू में मवजूद एंटी ओक्सिडेंट और विटामिन सी जोरियों, लाइनों और ब्लेमिसेज की उपस्तिती को कम कर देता है और मुक्त कड़ छती को भी रोकता है विटामिन सी की छारी प्रकृति मुहासा पैदा करने वाले बैक्टेरिया को मारने के लिए भी जानी जाती है नीबू का पानी आपके सरीर के सिस्टम में विसाथ प्लाफों को बाहर निकालता है और आपकी तोचा के अंदर और बाहर दोनों तरब से साफ करने में मदद करता है शरीर में पाई जाने वाली एस्ट्राफैक चर्वी को भी कम करता है कमर को पतला करता है पेट अधिक निकल गया है तो उसको भी कम करके हमारे शरीर को स्वस्थ बनाता है और हमें तमाम रोगों से लड़ने की छंता प्रदान करता है तो दोस्तो आज का वीडियो रहा गर्ब निबू पानिक के विशाई में वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट कर जरूर बताएं धन्यवाद नमस्कार जैहिंद बंद्यमात्रम